Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Drishya's Online Gurukul में। तो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं CTET Hindi की टारगेट सीरीज, जो ये हमारा एग्जाम आने वाला है दिसंबर 2022 में। तो उसके पर्पज़ से ये जो हमारी सीरीज है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसीलिए मैंने पहले यहाँ पर लिख दिया है आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ठीक है, जिससे आपको एग्ज़ाम में जाके ये ना लगे कि भाई ये कौन सा क्वेश्चन है और कहाँ से आ गया है, ठीक है। और इस क्वेश्चन से आपके 1 से 6 नंबर हमेशा, मतलब मिनिमम 5 नंबर तो आपके पक्के हैं अगर आज आपने ये क्वेश्चन को ठीक से कर लिया। तो इसको हम क्या कहते हैं, अपठित गद्यांश पद्यांश आपने सुना होगा। तो ये जो हमारा पार्ट है अपठित पद्यांश का, अपठित पद्यांश का मीनिंग मैं आपको बता देती हूँ। हिंदी में अपठित पद्यांश को UNSEEN, सॉरी इंग्लिश में अपठित पद्यांश को UNSEEN पोएट्री कहते हैं या फिर कॉम्प्रिहेंशन, पोएट्री कॉम्प्रिहेंशन भी बोला जाता है, जिसमें एक पोयम होती है यानी कि एक कविता होती है जो UNSEEN होती है, हो सकता है कहीं आपने पढ़ी भी हो, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, पहले उस पोयम को अच्छे से पढ़ना होता है, एकदम अच्छे से, और फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। हो सकता है आप में से हम लोग बहुत अच्छे, कुछ लोग बहुत ही अच्छी तरीके से इन सब चीज़ों को जानते हो और नहीं जानते हैं तो आप यहाँ से प्रैक्टिस कीजिए, और जानते हैं तब भी प्रैक्टिस कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम टाइम वेस्ट ना करते हुए इस क्वेश्चन को करना स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियोस को शेयर कर दी करिएगा और लाइक कीजिएगा, ठीक है। और हमारे अदर वीडियोस भी हैं तो उनको भी जाके देखिएगा, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, ठीक है। तो हम इस पद्यांश को पढ़ना स्टार्ट करते हैं, इस UNSEEN पोएम को। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, है अनिश्चित किस जगह पर सरित गिरी गहवर मिलेंगी, है अनिश्चित किस जगह पर बाग वन सुंदर मिलेंगे, किस जगह यात्रा खत्म हो जाएगी, देखिए किस जगह यात्रा खत्म हो जाएगी यह भी अनिश्चित है, अनिश्चित कब सुमन कब कंटकों के शर मिलेंगे, कौन सहसा छू जाएँगे मिलेंगे कौन सहसा, आ पड़े कुछ भी रुकेगा, सॉरी आ पड़े कुछ भी रुकेगा, तू न ऐसी आन कर ले, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, ठीक है। तो ये जो हमारी कविता थी बहुत ही अच्छी कविता है, जिसमें ये बताया गया है थोड़ा सा, देखिए आप भी जब एग्जाम में जाएँ ना तो एकदम अच्छे से पढ़ें, जिससे कि अब अगर आप अच्छे से पढ़ते हो तो जब आप क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं ना तो आपको तुरंत से आंसर मिल जाता है। जैसे अभी हमने ये पढ़ी ना, बहुत ही अच्छे से पढ़ी, आपने भी ध्यान से अच्छे से पढ़ी होगी, मैं जब पढ़ रही थी। तो जैसे ही अभी हम क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे, देखिएगा आपको एकदम से आंसर मिलेगा। फिर भी इसका भाव मैं समझा देती हूँ, आप पढ़ेंगे तो आपको खुद ही समझ आ जाएगा या समझ आ ही गया होगा इसका। देखिए, पूर्व चलने के बटोही, तो इसमें कविता का सारांश में क्या है, समरी क्या है कि जो कवि है वो हमें ये बताना चाहते हैं कि ये जो जीवन की राह है ये एकदम अनिश्चित है, नहीं पता कहाँ पे सुंदर बाग वन मिलेंगे, कहाँ रास्ता सुंदर होगा, कहाँ कांटों भरा होगा, कहाँ पे फूल मिल जाए, कहाँ पे कांटे मिल जाए, कहाँ पे कुछ भी आ जाए, ठीक है। तो इसीलिए पूर्व चलने के बटोही मतलब चलने से पहले या मतलब कुछ भी करने से पहले जो तुम्हारी राह है, जो तुम्हारी बाट है, उसकी पहचान कर लो। तो जैसे इसको हम आपके CTET के एग्जाम से जोड़ देते हैं कि CTET की राह पे आप चल रहे हैं, CTET का एग्जाम आपको क्लियर करना है, तो बस क्या है, CTET के एग्जाम को एनालाइज कर लो, तैयारी करके जाओ अच्छे तरीके से और खूब पढ़ाई करो, तो आपकी जो राह की पहचान हो जाएगी और आपकी राह एकदम हंड्रेड परसेंट आसान हो जाएगी और निश्चित ही आप बहुत ही अच्छे मार्क्स लाएंगे। तो कविता की पंक्तियों में, चलो क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अब हम। कविता की पंक्तियों में यात्रा की किस विशेषता की ओर संकेत किया गया है? कठिनाइयों की ओर, अनिश्चितता की ओर, सुखों की ओर या साहस की ओर? तो बिल्कुल आपको देखते ही इसका आंसर समझ आ रहा होगा। वैसे आप बताइए क्या होगा इसका आंसर? अनिश्चितता की, ठीक है, अनिश्चितता की ओर। वैसे ही आपको देखिए यहाँ पे अनिश्चित वर्ड कितनी जगह आपको देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ अनिश्चित, अनिश्चित। अब वर्ड की बात नहीं है, बात यह है कि आपने पोयम पढ़ी अच्छे तरीके से तो आपको मीनिंग भी समझ आ ही गया होगा, ठीक है। अब देखिए कविता में आए सुमन और कंटक किस भाव के प्रतीक हैं? तो ये हमारा समानार्थी शब्द का जो एक व्याकरण का पार्ट होता है उसी से आया है क्वेश्चन। सुमन और कंटक मतलब इसके समानार्थी शब्द क्या है? तो बताइए क्या होगा इसका आंसर? आप सोचिए सोचिए। हाँ, आपने ठीक सोचा होगा, फूल और कांटे। तो सुमन का मतलब होता है फूल और कंटक का मतलब होता है कांटे, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। कविता की पंक्तियों में कवि व्यक्ति को किस बात की प्रेरणा दे रहा है? यानी कि इन कविता की पंक्तियों से कवि जो है हमें किस बात की प्रेरणा दे रहे हैं? हर स्थिति में साहस दिखाने की, पर्वतों को देखकर ना डरने की, गहरी नदियों से ना डरने की, या हर स्थिति में आगे बढ़ने की। बताइए इसका आंसर क्या होगा, आप सोचिए जल्दी से। हम्म, इसका आंसर होगा डी, हर स्थिति में आगे बढ़ने की। तो ये जो हमारे पोएम है इसमें जो कवि क्या कह रहे हैं कि जो हमारी कठिन परिस्थितियां हैं इनसे हमें कभी विचलित नहीं होना है और इन कठिनाइयों को पार करके हमें आगे बढ़ना है, कंटिन्यूअसली आगे बढ़ना है। देखिए पढ़िए इन पोएम को। और जो हमारा लक्ष्य है, जो हमारा एम है, जैसे हमारा आज एम क्या है, हमें CTET का एग्ज़ाम क्लियर करना है अच्छे मार्क्स से, तो इसका हमने लक्ष्य निर्धारण कर लिया है, हमने दृढ़ प्रतिज्ञा करके हम आगे बढ़ रहे हैं। और, और क्या है, इसी से हमारा क्या होगा, एग्ज़ाम निकलेगा, यानी कि हमारी जीवन यात्रा, ये CTET जो है हमारी जीवन यात्रा का एक भाग ही तो है, एक हिस्सा ही तो है, जिससे हमारी जीवन यात्रा आसान होगी और हमने पहचान कर ली है, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी कविता है, मन तो करता है कि इसको आपके सामने बार बार पढ़ूं, ठीक है। तो पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, तो आप भी आज CTET के एग्जाम की पहचान कर लो कि भाई कैसे कैसे आएगा, और ये आज आपके फाइव मार्क्स मिल के ही रहेंगे आपको, ठीक है। तो हर स्थिति में आपको भी आगे बढ़ना है और कभी भी हमें यही सिखाना चाहते हैं। तो इसी बात पर दो लाइनें मैं आपको बताना चाहती हूँ जिससे आपका साहस बढ़ जाएगा एग्जाम के लिए, और सुपर टेट और आप आगे जो भी करना चाहते हैं, अपने देश का नाम रोशन करना चाहते हैं, अपने माँ बाप का, उनसे देखिए। देखिए दो लाइनें आपको बताती हूँ जो मैंने कल ही टीवी में सुनी थी, जो मुझे भी अच्छी लगी, तो मैंने सोचा कि आपको बता देनी चाहिए, ठीक है, आपको सुना देनी चाहिए जिससे आपका हौसला बढ़े। ये मत बताओ हमें कि रास्तों में भीड़ कितनी है, ये मत बताओ हमें कि रास्तों में भीड़ कितनी है, तुम ये बताओ हमें कि तुम्हारे, बताओ तुम्हारे हौसलों में ताकत कितनी है और तुम्हारी तैयारी कितनी है। तो तुम्हारे हौसलों में भी ताकत है और तुम्हारी तैयारी भी अच्छी हो रही है और आप करोगे, ठीक है। तो हमें ये नहीं देखना है कि रास्ते में भीड़ कितनी है, हमें तो ये देखना है जो हम एग्जाम देने जा रहे हैं उसकी हमारी तैयारी कितनी है और हमारे हौसले कितने बुलंद है। देखो ना ही हौसले बुलंद होने से कोई भी एग्जाम निकलता है, उसके लिए तैयारी करनी पड़ती है, और या तुमने तैयारी कर ली और तुम्हारे अंदर मोटिवेशन नहीं है तो तुम नहीं, नहीं मतलब नहीं निकालना, मुझे वर्ड यूज नहीं करना चाहिए, बट हाँ हो सकता है कि उसमें कुछ कन्फ्यूजन हो जाए। तो इसीलिए दोनों ही चीज़ें आपको अपने साथ रह के चलिए, क्यों चांस लेना किसी भी चीज़ का, ठीक है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, आपका टाइम वेस्ट नहीं करते क्योंकि एग्जाम आने वाला भी है। इस जीवन यात्रा में बताइए कुछ भी निश्चित नहीं है, सब कुछ निश्चित है, सब और मुश्किलें हैं, सब और सुख हैं। बताइए आप, बताइए बताइए। ठीक है, कुछ भी निश्चित नहीं है। देखिए इस जीवन यात्रा में कुछ भी निश्चित नहीं है, ठीक है। इसलिए हमारी जो यात्रा है, जो हमारे कवि हैं, वो यही कहना चाहते हैं कि भाई ये जीवन जो है अनिश्चित है, ये यात्रा जो है अनिश्चित है। अनिश्चित है कि किस जगह पर बाग वन सुंदर मिलेंगे, है ना। ये भी अनिश्चित है कहाँ पे सुमन कब कंटकों के शर मिलेंगे, हर चीज़ अनिश्चित है। इसीलिए वो कहते हैं कि पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, यानी कि पूर्व चलने से पहले अपनी रास्ते की पहचान कर लो, अपने लक्ष्य को निर्धारित कर लो कि क्या करना है, ठीक है। तो कुछ भी निश्चित नहीं है भाई, सब कुछ निश्चित है ये तो बिल्कुल ही गलत हो गया भाई। जीवन में आप देख रहे हो कुछ निश्चित नहीं है, सब और मुश्किल है, ऐसा भी नहीं है कि भाई सब और मुश्किलें ही मुश्किलें, मुश्किलें हैं तो उनका हल भी है। सब और सुख है, नहीं है भाई सब और सुख, ये तो प्रैक्टिकल बात है, ठीक है। पर हाँ, हर चीज अगर आप अच्छे से करोगे तो हर चीज का एक आपके पास क्या है, हल जरूर है आपके पास करने का। अब देखिए, नीचे दिए गए शब्दों में सरित का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है। देखिए नहीं है, इस चीज को मैं पहले से ही हमेशा पॉइंट आउट करती हूँ, जब भी क्वेश्चन पढ़ो तो ये ध्यान रखो नहीं है और है पे, ठीक है। कभी वहां पे चेक करो, अरे यार ये तो पूछ रहा है नहीं है, इतने में एक आध मिनट चला जाता है जब तक समझ आता है, इसीलिए पहले से इस चीज को माइंड में रख के चलो। देखिए तो पहला ऑप्शन है तटिनी, नद, जयमाला, प्रवाह। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा, आपने सही जाना, जयमाला। तो जयमाला जो हमारी फूलों की माला होती है वही जयमाला होती है, ठीक है। तटनी, नद, प्रवाह, ये तीनों हमारे सरित यानी कि जो हमारे सरित वर्ड है उसके समानार्थी शब्द है, ठीक है। अब देखिए, अनिश्चित शब्द में कौन सा प्रत्यय आ सकता है? तो अगर जब इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं ना, तो हम लोग को वो जो वर्ड दिए होते हैं, जैसे ये तो आपको मैं जानती हूँ आपको हंड्रेड परसेंट पता होगा इसका आंसर, बट कभी-कभी कुछ ऐसे वर्ड आ जाते हैं तो वो जो ऑप्शन दिए होते हैं ना, उनको आप पीछे लगा लगा के देख लो। जैसे प्रत्यय, उपसर्ग है तो आगे लगा के देख लो उस वर्ड को, तो आपको खुद ही वो वर्ड पता चल जाएगा। जैसे अनिश्चित में अगर हम ते लगाते हैं तो वर्ड क्या बनता है, अनिश्चित ते, ठीक है। अगर ती लगाते हैं अनिश्चित ती, अनिश्चित ती, सॉरी बड़ी की मात्रा पे ती और छोटी की ती, ठीक है। अब ता, अनिश्चित ता, तो ये इसका आंसर क्या है, अनिश्चित ता। और वैसे भी इस क्वेश्चन का आंसर देखो ऊपर ही दे दिया है पहले ही, ये रहा अनिश्चित ता। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें से कुछ क्वेश्चंस का आंसर तो हमारे एग्जाम में ही, पेपर में ही होता है। इसीलिए देखा हम, आपको याद है हमारी मम्मी जब हम छोटे थे, जब हम पढ़ते थे तो हमेशा कहते थे हमारे टीचर्स और हमारी माता मम्मी कि अरे बेटा क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना, क्वेश्चन में ही कुछ चीज़ों के आंसर आपको ज़रूर मिल जाएंगे। आपने बचपन में कभी ना कभी ये बात अपनी मम्मी से, अपने टीचर्स से, अपने पापा से, अपनी दीदी से कभी ना कभी सुनी ही होगी, ठीक है। तो देखिए आज आपने ये वीडियो अच्छे से देखा होगा और अच्छे से पढ़ा होगा सारी चीज़ें। तो इसी तरीके का क्वेश्चन आपके एक से छः मार्क्स कवर करेगा और हंड्रेड परसेंट ये आएगा आपके एग्जाम में। इसीलिए इस तरीके के और भी क्वेश्चंस को करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कीजिए भाई, जिससे और जो आपके फ्रेंड्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं CTET वगैरह की, उनको क्या हो, उनकी भी हेल्प हो जाए, आपकी भी हेल्प हो जाए, ठीक है। और हमारा चैनल आपको अच्छा लगता है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। और अगर आपको कोई भी टॉपिक लगता है कि भाई इसमें कन्फ्यूजन है तो आप बताइए। वैसे तो बहुत सारे वीडियोस आ ही रहे हैं, अगर कुछ रह जाएगा तो हम आपके कहने पर बना देंगे, आपको आंसर कर देंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा ये सेशन हमारा और आपको समझ भी आया होगा, क्योंकि अच्छा लगने की बात तो ये है कि एग्जाम में आएगा ही आएगा, इसलिए आपको ध्यान तो लगाना ही पड़ेगा इन सब चीज़ों में, ठीक है। अच्छे से पढ़िए, CTET का एग्जाम क्लियर करिए, हमारे साथ बने रहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, अपना ध्यान रखिएगा।